नमस्ते, नमस्कार, सलाम वालेकुम आनुश लॉक्स के पहले एपिसोड में आप सब का स्वावत है आज हम मस्केट के पहुत ही खुबसुरत बीच पर जाने वाले हैं बीच का नाम यती है और ये मस्केट से एक घंटे की दूरी पर है हम अब बत्रा सूप के पास से गुज़र रहे हैं ये उमान की बहुत ही पुराने मार्केट में से एक है यहाँ परफ्यूम, सैंडी ग्राफ, चांदे वगेरा बेचने वाली छोटी-छोटी दुकाने हैं ये जो सुंदर नजारा आप देख रहे हैं ये मत्रा कॉर्णिश है मत्रा सूप के पास में ही है मत्रा कॉर्णिश या हमीशा श्रिप स्टॉप की गई होती है शाम के वक्त तो यहाँ टहनने का मजाई कुछ और है और आप यहाँ पर साइकल रेंट को लिकर भी चला सकते हैं जाम को वक्त बादिश है जाम के वक्त वार आप यहाँ पर काम के वक्त रहे हैं तो यहाँ बड़्स अजरेदा देख दूबरू झाल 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 वो जो सफेट बिल्डिंग दिख रही है उस पहाड के उपर वो एक बड़ा इंसेंस बर्नर है इंसेंस बर्नर का हिंदियो ट्रांस्लेशन अगर आपको पता हो तो प्लीज आप कमेंस में लिखकर मुझे बताईए यह इंसेंस बर्नर उमान के 20 में नाशनल लीग के जशन में बनवाया गया था यह अल रियामस पार्क के उपर बनवाया गया है जो एक बच्चों का पार्क है यहां पर टिकेट्स लेकर बच्चे राइट्स यूज कर सकते हैं इस पार्क के चारू तरफ हरियाली है और अंदर से कॉर्णिश में दिख जाता है फैमिली के साथ वीकेंड मेंजर करने के ल जाते वक्त हम कंताव रोड से जाएंगे वापस आते वक्त हमरिया रोड से आएंगे दोनों ही रास्ते बहुत चुंदर है कर दो हम एड रोड़िया रोड़ एल रोड़का रोड रोड़िया है रोड़िया रोड़िया है झाल झाल बीच जाने से पहले हम एक अलग रास्ते से बर अलजे सारतौत की तरफ जा रहे हैं इस रेजॉर्ट से पहले एक बहुत ही संदर व्यूपॉइंट आता है जहां पर हम बहुत सारे खुबसुरत पिच्चर क्लिक कर सकते हैं झाल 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 उमीद करते हैं आपको भी वो व्यूपॉइंट उतना ही अच्छा लगा जोतना हमें लगा हम अभी बीच की तरफ जा रहे हैं बीच की तरफ पहुंचते वद्ख हमें रास्ता में बहुत सारी जानवर देखें झाल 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 पहाड पेड़ और बीच सब एक ही जगह पे झाल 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 इन उचे पहाडों के नीचे हमें पुराना गाव देखा या हमें पिशिंग बोच पुराने खर, खजूर और छोड़े मोटे खेती बाड़ी दिखी पूराना गाल झाल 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 था हम हमरे रोट से वापस जा रहे हैं और ये सफर बहुत ही भज़ेदार होने वाला है इसलिए आपको बीच में वीडियो हिलती डूलती हुई दिखे या फिर मेरी उंगलिया बीच में दिखे तो समझे ना कि मैं फोन ठीक से पाकट नहीं पा रहे हूं झाल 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 और इस तरह एक सुनर सा बीच देखकर एक प्यारा सा पुराना सा गाव देखकर रोलर कोस्टर जर्नी करते हुए हम रूभी बहुंच गए हैं उमिद करती हूँ कि आपको भी ये सफर उतना ही मज़ेदार लगा जितना की हमें लगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो पीस लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए ये वीडियो के एंड तक देखने के लिए बहुत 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 थैंकिए झाल